हमारे सामने एक सवाल हमेशा आता है कि हम क्या हैं? ये जीवन हमें किसने दिया? क्या इसका कोई उद्देश्य है? हमारे जीवन का क्या कोई अर्थ है? जीवन की सफलता या सार्थकता का सूत्र हर किसी के लिए अलग है। किसी को प्यार करके सार्थकता मिलती है तो किसी को पैसा कमा के, तो किसी को हिमालय की वादियों में अकेले समय गुजार के। हर इंसान दरअसल अपने जीवन का अर्थ खोजना चाहता है। यहीं से अस्तित्ववादी पहेली शुरू होती है। जैसे ही आप अपने जीवन यानी अस्तित्व का अर्थ खोजने की दिशा में बढ़ेंगे, आप अस्तित्ववादी होने लगेंगे। कुछ लोग अपने जीवन का अर्थ धर्म और अध्यात्म के माध्यम से खोजते हैं, तो कुछ लोगों को लगता है कि गरीबों और वंचितों के लिए सामाजिक आंदोलन करने से उनका जीवन सार्थक हो जाएगा। कुछ को जीवन का अर्थ दान पुण्य में मिलता है तो कुछ को लूट खसोट में। कुछ लोगों को जीवन का अर्थ शांति की बात करने में मिलता है तो कुछ लोगों को क्रांति की बात करने में। दोनों किस्म की सोच को अस्तित्ववादी सोच माना जाता है, क्योंकि दोनों के मूल में व्यक्ति के अस्तित्व और जीवन के अर्थ की चिंता है। हर कोई अपने जीवन का अर्थ जानना चाहता है। अस्तित्ववाद कहता है कि हाँ, जिस तरह का काम करने में आपको खुशी मिलती हो उससे आपके जीवन को एक अर्थ मिल सकता है, लेकिन सच बात तो यह है कि जीवन का अर्थ जैसी कोई चीज़ नहीं होती। जीवन का कोई अर्थ नहीं होता, संसार का कोई अर्थ नहीं होता। हम अपने विचारों, अनुभूतियों, तर्कों और हालात के अनुसार एक अर्थ खोजने की कोशिश करते हैं। किसी एक अर्थ को प्राप्त भी कर लेते हैं, लेकिन दरअसल वो सिर्फ एक वहम होता है। यही पहेली है। अब यहाँ थोड़ा सा गौर से सुनिएगा। पुराने जमाने में एक मान्यता बहुत आम थी और वह कमोबेश सभी धर्मों में थी और आज भी है कि हमें इस धरती पर ईश्वर ने भेजा है। हमारे पैदा होने से पहले ही हमारा प्रारब्ध, भाग्य, कर्तव्य और भूमिका ये सब तय कर दिए जाते हैं। ईश्वर इन सबको तय करता है, उसके बाद हम जन्म लेते हैं। philosophy की भाषा में इसे हमारे जीवन का सार या स्वभाव या एसेंस कहा जाता है, यानी हमारा मूलभूत गुण। जैसे एक कुल्हाड़ी, उसका हैंडल लकड़ी का भी हो सकता है या लोहे का भी, इस बात से कोई फर्क नहीं पड़ता। कुल्हाड़ी में वो धारदार ब्लेड, वो धारदार हिस्सा होना चाहिए। अगर वो हिस्सा नहीं है तो उसको आप कुछ भी कह सकते हैं, लेकिन कुल्हाड़ी नहीं कहेंगे। इसी तरह हर चीज़ का एक बुनियादी गुण होता है जिससे उसका होना डिफाइन होता है, उसका होना तय होता है। पेन, चाकू, गेंद, पल्ला, हर चीज़ के पास एक बुनियादी गुण है।
वह चीज उसी गुण से परिभाषित होगी। इसे कहा जाता है एसेंस। पुराने दार्शनिकों, खासकर प्लेटो, अरस्तु और उनके बाद के कई यूनानी दार्शनिकों का मानना था कि ठीक वैसा ही एक गुण यानी एसेंस मनुष्य के भीतर होता है और यह एसेंस हमारे पैदा होने से पहले ही होता है। उसी से हमारे जीवन को एक उद्देश्य, एक मकसद व एक अर्थ मिलता है। हम कुछ न कुछ बनने के लिए पैदा हुए हैं। वह एसेंस हमें ईश्वर ने दिया है। हजारों वर्षों तक घुमा फिरा कर इन्हीं बातों को माना जाता रहा। आज भी दुनिया में सबसे लोकप्रिय विचार यही है कि हमें ईश्वर ने इस संसार में किसी एक खास मकसद और अर्थ के लिए भेजा है। यानी अर्थ पहले तय हो गया, हमारा जन्म बाद में हुआ। लेकिन 18वीं 19वीं सदी में यूरोप में दार्शनिकों ने इसके उलट सोचना शुरू किया। जर्मनी में नीत्शे नाम के एक दार्शनिक हुए। उन्होंने इस सोच को बदल के रख दिया। उन्होंने खास किस्म का नकारवाद यानी नाइलिज्म का सिद्धांत दिया। यानी इस संसार में किसी भी चीज का कोई अर्थ नहीं है, हर चीज निरर्थक है। किर्केगार्ड, नीत्शे, दोस्तोवस्की और काफ्का जैसे लेखकों और चिंतकों ने अपनी अपनी तरह से संसार की निरर्थकता के इस विचार को विश्लेषित किया, अपनी अपनी तरह से विश्लेषित किया, लेकिन इसे ऊंचाई पर ले गए फ्रांसीसी दार्शनिक और लेखक jean-paul sartre. उन्होंने साफ कहा कि एग्जिस्टेंस प्रीसीड्स एसेंस, यानी पहले इंसान का जन्म होता है, उसके बाद वो अपना एसेंस पाता है, उसके बाद मकसद खोजने की दिशा में आगे बढ़ता है। ध्यान रखिए, पुरानी दार्शनिक धार्मिक मान्यताएं कहती हैं कि ईश्वर पहले जिंदगी का मकसद बनाता है, फिर जिंदगी बनती है। लेकिन अस्तित्ववाद कहता है पहले अस्तित्व बनता है, जीवन बनता है, उसके बाद उसके मकसद की तलाश शुरू होती है। पहले मनुष्य पैदा होगा, फिर पता चलेगा कि वह अच्छा है, बुरा है, या आगे चलकर उसने जीवन में क्या किया। मनुष्य कोई वस्तु तो है नहीं कि पहले से पता हो कि हमें एक चाकू बनाना है जिससे हम सब्जियां काट सकें। यानी मकसद, उद्देश्य, ये सब पहले से नहीं पता होते। sartre से लेकर तमाम अस्तित्ववादी चिंतकों ने कहा कि पैदा होने के बाद हमें अपने जीवन की रचना खुद करनी पड़ती है। अपने मूल्यों, गुणों, अवगुणों का निर्धारण हम खुद करते हैं। कैसे करते हैं? अपने निर्णयों और चयन के द्वारा करते हैं। हमें किसी ईश्वर ने नहीं बनाया, हमारा नियंत्रण कोई ईश्वर या ऑलमाइटी नहीं करता। हमारे पास कोई डेस्टिनी, प्रारब्ध या पहले से निर्धारित भाग्य नहीं होता। सब कुछ हमारे निर्णय, हमारे चयन होते हैं। किसी एक खास स्थिति में हमने कौन सा रास्ता चुना, इसी से हमारा आगे का जीवन तय होता है। हम चुनने के लिए आज़ाद हैं। जब हम प्राप्त विकल्पों में से किसी को भी नहीं चुनते, तब भी वो एक तरह से हमारे द्वारा किया गया चयन होता है। मजबूरी में भी हमारे सामने चयन का विकल्प होता है। इस तरह हम हमेशा स्वतंत्र होते हैं, कम से कम अपने चयन के लिए स्वतंत्र। ये स्वतंत्रता हमें कई बार सुखी करती है तो उससे अधिक दुखी करती है। अगर हमें चुनने की स्वतंत्रता भरपूर मिल जाए, पूरी विशालता में मिल जाए, तो हम अपने अनिर्णय से भी दुखी हो जाएंगे। हमारा जीवन जितना हमारे निर्णयों से प्रभावित होता है, उतना ही हमारे अनिर्णय से भी। इसी को एग्जिस्टेंशियल क्राइसिस भी कहते हैं। इस क्राइसिस को समाप्त करने के लिए हम जितने भी उपाय करें, मसलन सामाजिक स्वतंत्रता, आर्थिक स्वतंत्रता, आध्यात्मिक या वैचारिक स्वतंत्रता, ये सब क्राइसिस को पूरी तरह समाप्त करने के बजाय कई बार उसे बढ़ा देते हैं। जिस दुनिया में ज़्यादातर लोग अपने जीवन के सारे फैसले ईश्वर के हवाले छोड़ देते हों या जो मानते हों कि अपने रास्तों का चुनाव हम नहीं करते बल्कि हमारे बिहाफ पर ईश्वर करता है, ऐसी दुनिया के भीतर जब लेखकों और दार्शनिकों का एक समूह ये कहने लगे कि नहीं, हम अपने जीवन में अपने रास्तों का चुनाव खुद करते हैं, हर निर्णय दरअसल हमारा अपना निर्णय होता है, हमारा अपना चयन होता है, तब इन विचारों को क्रांतिकारी विचार माना जाएगा। 20वीं सदी के आरंभिक वर्षों यानी 1920 से 1950 तक अस्तित्ववादी विचारों और अस्तित्ववादी चिंतन ने पूरी दुनिया को हिलाए रखा। कुछ लोगों को लगता है कि अस्तित्ववाद नास्तिक लोगों का दर्शन है, लेकिन ऐसा नहीं है। किर्केगार्ड जैसे आरंभिक दार्शनिक तो बाकायदा ईसाइयत में विश्वास रखते थे, उसका प्रचार भी करते थे और अस्तित्ववादी भी थे। अस्तित्ववाद में भी दो टाइप के लोग होते हैं। आस्तिक टाइप के लोग ईश्वर को मानते तो हैं, लेकिन वो ये दावा नहीं करते कि हमारी ज़िंदगी को ईश्वर द्वारा नियंत्रित किया जाता है या हमारे सारे रास्ते हमें ईश्वर दिखाता है। और दूसरे नास्तिक किस्म के अस्तित्ववादी, वो तो खैर ईश्वर को मानते ही नहीं, इसलिए ऐसा कोई सवाल ही नहीं होता।